प्रेंट्स आज किस वीडियो में हम सीखेंगे कि अपने फेस्बुक अकाउंट को पर्मानेंटली कैसे डिलीट कर सकते हैं फेस्बुक अकाउंट को पर्मानेंटली डिलीट करने के लिए अपना फेस्बुक अकाउंट ओपन करें उपन करने के बाद जो हमें ऊपर थिरी ड्वाट दिख रहा है उस पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद हमें कुछ इस तरह के डर्फेस होगा उसके बाद हम नीचे जाएंगे और सेटिंग एंड प्राइबेसी पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद दुबारा सेटिंग्स पर क्लिक करें उसके बाद हमें अहां पर एकाउंट सेटिंग मिल जाए यहां पर आप यहां पर परस्टनल इंफार्मेशन पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा यहां पर अपना नाम देख सकते हैं कंटेक्ट इंफो देख सकते हैं आइडेंटिटी कंफर्मेशन देख सकते हैं और मैनेज एकाउंट यहां से आप एकाउंट को मैनेज कर सकते हैं तो एक मैनेज एकाउंट पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहां पर डी एक्टिबेट पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद आपसे आपके फेस्बुक एकाउंट का पासवर्ट पूछा जाएगा तो यहां पर पासवर्ट इंटर करें उसके बाद ओके पर क्लिक करें क्लिक करने के बाद एकाउंट डी एक कोई एक चूज करके कांटिवने पर क्लिक करेंगे चली मैं एक कोई रिजन यहाँ पर चूज कर लेता हूँ उसके बाद कांटिवने पर क्लिक करेंगे अब यहां पर हमें बहुत सारे आप्संस देखने को मिल जाएंगे तो यहां पर आप देशकते हैं पर दीएक्टिवेटिंग यूर एकाउंट यहां पर है अगर आप एकाउंट को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो यहां से डीएक्टिवेट कर सकते हैं यहां से आपको को सिलेक्ट कर लेना है तो यहां पर हमें डिक्टिवेट नहीं करना है में एकाउंट को पर्मानेटली डिलीट करना है इसलिए हम वैक वाले तीर पर किलिक करेंगे वहां उपर साइड में उसके बाद किलिक करते ही हमें एकाउंट डिलीट का आप्सन में यहां पर मिल और उसके बाद continue to account delete, delete, deleteion पर click करेंगे click करने के बाद आप before you delete, we may be able to help अब यहां से आप continue to account, deleteion पर click करेंगे यहां पर आप कुछ नहीं करना है continue to account, deleteion पर हम click कर देते हैं click करने के बाद अब यहां पर find more friends यहां पर आपको option मिलेगा go to help center का मिलेगा तो हमें कुछ नहीं करना है, continue to delete account पर click करना है click करने के बाद आप यहां पर दे सकते हैं permanently delete account आप यहां से to keep messenger, यहां में जो उपर option देख रहा है तो उपर हमें यहां पर देख रहा है to keep messenger deactivate instead उसके बाद हमें save post in your archive उसके बाद download your information यहां से आप अपना information download कर सकते हैं जैसे हमने दो फोटो यहां पर अप्रोट किया है तीन post हमने यहां पर किया है तो यहां से हम उसे download कर सकते हैं हमारे facebook id दो mobile application से link है pubg और pubg mobile light तो यहां से आप उसे देख सकते हैं उसके बाद हम delete account पर click करेंगे क्लिक करने के बाद यहां पर आपको आपके facebook का password पूछा जाएगा password को enter करेंगे और उसके बाद ok पर click करेंगे continue पर click करेंगे उसके बाद confirm permanent account listen उसके बाद delete account पर click करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि जो हमारी facebook account deletion की message आज चुकी है your account is scheduled for permanent deletion यहां पर जो हमारी facebook account है 30 दिन में delete हो जाएगी if you long into facebook within the next 30 days अगर आप इसे रोकना चाहते हैं तो इसे लोगिन करके 30 दिन के अंदर इसे आप cancel कर सकते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा होते से लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लेजिए हमारे चैनल को धन्यवाद